बच्चों, दसवीं कक्षा में आपका स्वागत है। सेमोसी का पांचवा पांचवा पाठ, जननी तुल्यवत्सला, माँ का प्रेम सब में होता ही है, यानी कि प्रकृति माता के बारे में एक बैल के माध्यम से इस कथा को समझाया गया है। कोई किसान दो बैलों के साथ खेत जोतने में लगा हुआ है। उन दोनों बैलों में एक बैल शरीर से कमज़ोर जाने में असमर्थ था, इसलिए किसान उस कमज़ोर बैल को परेशान करने में लगा हुआ था। वह बैल हल को कंधे पर ढोकर जाने में असमर्थ था, खेत पर गिर गया। गुस्से में किसान उसको उठाने के लिए बहुत बार कोशिश करता है, तब पर भी बैल नहीं उठता है। दूसरा पैराग्राफ, धरती पर गिरे हुए अपने पुत्र को देखकर सभी गायों की माँ सुरभि सुरभि के आँखों से आँसू बहने लगे। सुरभि के इस अवस्था को देखकर देवताओं का राजा इंद्र उससे पूछते हैं, अरे सुंदर लगने वाली सुरभि, क्या इस प्रकार रो रही हो? कहो। और वह विनिपातो न वः कश्चित् दृश्यते त्रिदशाधिप, अहं तो पुत्रं शोचामि तेन रोदीमि कौशिक। हे इंद्र, गिरे हुए उस बैल के को देखकर मैं उस पुत्र के बारे में सोच रही हूँ, इसलिए हे इंद्र मैं रो रही हूँ। भो हे इंद्र, पुत्र की दीनता को देखकर मैं रो रही हूँ। वह दुखी है ऐसा जानकर भी किसान बहुत अधिक कष्ट दे रहा है।
वह कठिनाई से बोझा को ढो रहा है। दूसरों की तरह से बोझा को ढोने में वह समर्थ नहीं है। यह आप देख रहे हैं ना? ऐसा उत्तर दिया। इंद्र फिर कहते हैं, हे सुंदर लगने वाली सुरभि, निश्चय ही हजारों पुत्रों में, सैकड़ों में भी इस प्रकार इस पुत्र पर प्रेम कैसा? इंद्र के द्वारा सुरभि पूछे जाने पर सुरभि उत्तर देती है। यदि पुत्र सहस्रं मे सर्वत्र सममेव मे दीनस्य तु सतः शक्र पुत्रस्याभ्यधिका कृपा। हे इंद्र, अगर हजारों पुत्रों में सबके साथ समान प्रेम होता है, दुखी पुत्र पर हे इंद्र अधिक कृपा तो होती ही है। बहुत सारे पुत्र मेरे हैं, यह सत्य है, तब पर भी इस पुत्र पर विशेष विशेष रूप से मन में दुख अनुभव कर रही हूँ, क्योंकि ये दूसरों से कमज़ोर है। सभी पुत्रों में माँ का समान रूप से प्रेम होता ही है, तब पर भी कमज़ोर पुत्र पर माँ माँ की अधिक कृपा सरलता से, सहजता से होती है। सुरभि के वचन को सुनकर आश्चर्यचकित हुए इंद्र का भी हृदय पिघल गया और वह उस सुरभि को सांत्वना देते हैं, हे बेटी जाओ, सब कुछ अच्छा होगा। जल्दी ही तेज हवा से बादलों के गर्जन के साथ वर्षा होने लगी।
लोगों के देखते ही देखते सब जगह पानी ही पानी हो गया। किसान बहुत अधिक खुशी से हल जोतना छोड़कर दोनों बैलों को लेकर घर आ गया। अपत्ये अपत्येषु च सर्वेषु जननी तुल्यवत्सला, पुत्रे दीने तु सा माता कृपार्द्र हृदया भवेत्। सभी पुत्रों में माँ का प्रेम समान रूप से होता है। दुखी पुत्र पर माँ का, माँ की कृपा और हृदय हृदय का पिघल जाना स्वाभाविक ही होता है। धन्यवाद।